हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग Alligation और mixture का पार्ट फिफ्थ पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो जो होगा वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आप सभी के लिए, क्योंकि इसमें मैं लास्ट ईयर के पेपर के बहुत सारे क्वेश्चंस को लेने वाला हूँ जो कि बहुत ही टफ क्वेश्चंस माने जाते हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है देन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये फेसबुक ग्रुप है quantitative aptitude by Ashish sir, अगर आपने इसको अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो अपनी क्वेरीज वगैरह पूछने के लिए आप इसको प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। इन सभी की लिंक्स मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो आज हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स Alligation पे जो सबसे डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं उनको कैसे सॉल्व किया जाए। तो उसका बेसिक जो होता है वो आप इस वीडियो से सीखेंगे, तो प्लीज़ इस पे बहुत ध्यान से आप लोग देखिएगा और इस चीज़ को सीखेगा। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है, अगर आप कर लेते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप इसको समझ लीजिए क्या चीज़ें होती हैं, कैसे होती हैं। यहाँ पर आपको Alligation थोड़ा और क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक बियर के ग्लास में चालीस प्रतिशत अल्कोहल है, ठीक है। तो इनिशियली आपको पता है कि आप यहाँ पर चालीस लिख देंगे, इसका कुछ भाग उन्नीस प्रतिशत सांद्रता वाले मिश्रण से अल्कोहल से बदल दिया जाता है, तो छब्बीस प्रतिशत अल्कोहल मिल जाता है। हम सभी को पता है, हम लोग इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे और यहाँ पर Alligation लगाते हैं तो ये क्या हो जाता है, उन्नीस से छब्बीस का कितना अंतर आ गया आपका सात, और यहाँ पर ये कितना आ गया, चालीस में छब्बीस घटाया तो ये आ गया चौदह, ठीक है। तो सात और चौदह यानी कि एक अनुपात दो आ गया। ये बहुत ही ईजी सी चीज़ है, ये मैं फर्स्ट वीडियो से आपको समझा रहा हूँ ये चीज़ करना। बट फ्रेंड्स आज आपको इसका थोड़ा सा और एक अंतर समझना होगा। देखिए जब भी कुछ इस तरह का क्वेश्चन हो कि जब आपका पहले से ही एक ग्लास हो जो कि पहले से ही फिल्ड है, देखिए ये ग्लास क्या है, इसमें चालीस प्रतिशत अल्कोहल है लेकिन जो बचा हुआ है वो पानी उसमें पहले से ही फिल्ड है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो एक ग्लास है ये इसमें क्या है, पहले से ही इसमें फिल्ड है, इसमें चालीस परसेंट अल्कोहल होगा तो बाकी कितना है सिक्सटी परसेंट वो क्या होगा, वाटर उसमें से पहले ही फिल्ड होगा। तो इसमें क्या करते हैं हमेशा हम लोग किसी और पार्ट से उसको बदल देते हैं। तो बदला कैसे जा सकता है, क्या मैं इसमें उन्नीस परसेंट वाला मिला दूँगा तो क्या बदल जाएगा? तो ऐसे नहीं बदलता। इसमें क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, इसका कुछ अमाउंट हम लोग बाहर निकालते हैं, ठीक है। कुछ अमाउंट आप इसका बाहर निकालते हैं और उसके बाद जितना अमाउंट आप बाहर निकालते हैं उतना ही अमाउंट आप इसमें मिलाते हैं। तब इस तरह से इन क्वेश्चंस में जो भी आपको पूछा गया, जैसे उन्नीस प्रतिशत वाले से बदला जा रहा है तो कितना अमाउंट बदला गया होगा, यही क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कितना भाग नए द्रव से बदला गया है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन बनता है। तो इसको आप समझ लीजिए कि ये कुछ पार्ट मैंने बोला कि निकाला गया होगा और उतना ही पार्ट इसमें उन्नीस परसेंट वाला डाला गया होगा, ठीक है। तो देखिए ये जो ratio आता है, अब इस ratio को समझ लीजिए कि ratio क्या आता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आया कि एक अनुपात दो, ठीक है। इसका मतलब मैंने बताया था कि एक अगर ये चीज ली गई होगी तो दो अनुपात में ये चीज ली गई होगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, एक अनुपात दो का इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये है कि एक और दो यानी कि टोटल कितना, तीन।
तीन जो अनुपात है वो पहले इसमें जो भी मैं मानूं कि अगर ये बियर का ग्लास है और इसको मैं अगर तीन हिस्सों में करूं तो पहले जो है तीन हिस्सों में पूरे में 40% वाला सांद्रता का जो अल्कोहल था वो भरा हुआ था। उसके बाद क्या किया गया, इस ग्लास को यहाँ तक खाली किया गया, यानी कि इसका दो बटे तीन भाग खाली किया गया और सिर्फ एक बटे तीन भाग उसमें अब 40% वाला अल्कोहल बचा था और उसमें क्या किया गया, 19% वाला अल्कोहल पूरा का पूरा डाल दिया गया, ठीक है। तो अब ये फिर से ग्लास पूरा भर गया और अब इसमें क्या है, अब जो अनुपात है वो क्या है, दो बटे तीन जो है वो नया द्रव है और एक बटे तीन पुराना द्रव है। तो तीन क्या है, जो टोटल इनिशियली जो mixture था वो कितना था, तीन अमाउंट था, और अब यानी कि करंट में कितना है, अब सिर्फ वो एक अनुपात रह गया है और ये जो दो अनुपात है ये कौन सा है, ये न्यू वाला mixture है, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया, कितना भाग नए द्रव से बदला गया है, तो दो भाग नए द्रव से बदला गया है, लेकिन कभी भी दो भाग ऐसे नहीं लिखते हैं। इसको कैसे लिखते हैं कि दो भाग बदला गया है टोटल कितने में से, तीन में से, यानी कि दो बटे तीन पार्ट नए द्रव से बदला गया है, ठीक है। इस पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अब देखिए सेम टाइप का ही क्वेश्चन है, इसको क्या कह रहा है कि एक बर्तन में 80% सांद्रता वाला अम्ल भरा हुआ है, उसका कुछ भाग 20% सांद्रता वाले अम्ल से बदला जाता है तो 40% सांद्रता वाला अम्ल प्राप्त होता है, ठीक है। इसका कितना भाग 20% वाले द्रव से बदला गया है, तो इजी सा क्वेश्चन है, 80% वाला था उसको कुछ 20% वाले से बदला जा रहा है तो मुझे कितना मिलता है, 40% वाला मिल जाता है। तो मैं Alligation लगा दूंगा तो ये कितना आ जाएगा, 20 से 40 का अंतर कितना, 20, और 80 से 40 का अंतर कितना है, 40, तो ये कितना ratio आ गया, वन ratio टू, ठीक है। तो इसका भी क्या मतलब हुआ कि 20% वाला कितना मिलाया होगा, दो भाग मिलाया होगा टोटल कितने में से, तीन में से, तो दो बटे तीन भाग जो है बदला गया होगा। तो 20% वाला कितने भाग, कितना भाग 20% वाले द्रव से बदला गया होगा, दो बटे तीन भाग, ठीक है। ये चीज आप अब आप समझ पा रहे होंगे बहुत ही आसानी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अल्कोहल और पानी के पांच लीटर घोल में अल्कोहल 20% है, ठीक है। इसमें दो लीटर मिश्रण निकालकर उतना ही पानी डाल दिया जाता है, तो नए मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा बताइए। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और इसके लिए हम लोग ratio की मदद लेते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग ratio एंड proportion से सॉल्व करना सीखते हैं। देखिए आपको मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आपको तीन वैल्यूज पता हो और यहाँ पर क्या है रिजल्टेंट आता था, मैंने बताया था कि रिजल्ट यहाँ पे पहले से गिवन होता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को मैंने पहले और दूसरे वीडियो में सॉल्व करना सिखाया था। तीसरे वीडियो में मैंने आपको Alligation से सॉल्व करना सिखाया था कि जब आपको यहाँ पर एक पता हो और नीचे का दोनों ratio पता होते थे और आपको रिजल्ट तब भी पता होता था, ठीक है। लेकिन देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, इसमें आपको ये तो पता है कि अल्कोहल और पानी के पांच लीटर घोल में बीस प्रतिशत है अल्कोहल, पहले ये पता है, यानी कि एक साइड आपका पता है कि अल्कोहल कितना है, बीस परसेंट है, ठीक है। दूसरी साइड पता है कि उतना ही निकालकर उतना पानी डाल दिया गया, तो अब आपको पता है कि यहाँ पर पानी है तो अल्कोहल इसमें कितना होगा, जीरो परसेंट होगा। लेकिन नए मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा बताइए, यहाँ पर आपको जब रिजल्ट ही नहीं पता हो उस केस में आप Alligation का यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उस केस में आपको बहुत डिफिकल्टी होगी Alligation का यूज करने में। तो इस तरह के क्वेश्चंस के लिए जिसमें कि फाइनल मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा जब पूछ ली जाए तब आप क्या करते हैं, आप बहुत ईजिली ratio से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग इसको ratio से सॉल्व करना सीखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब फिर से मैं आपको ratio से समझ आता हूँ, ये क्वेश्चन कितनी ईजिली हो जाएगा। देखिए क्या है कि अल्कोहल और पानी का कितना लीटर मिश्रण है, पाँच लीटर। तो आप यहाँ पर लिखिए कि पाँच लीटर मिश्रण मेरे पास टोटल है, ठीक है। पाँच लीटर आपके पास मिश्रण है, इसमें क्या है, अल्कोहल कितना है, बीस परसेंट है। देखिए अल्कोहल अगर बीस परसेंट है तो मैं मान लेता हूँ कि ऑब्वियस सी बात है कि उसके साथ वाटर ही होगा, और वाटर कितना होगा, अगर अल्कोहल ट्वेंटी परसेंट है तो वाटर कितना होगा, एट्टी परसेंट, ठीक है। तो ये हो गया आपका। तो ये ratio कितना है, बीस और अस्सी है, या फिर इसको मैं क्या कहूँ, एक अनुपात चार के ratio में, ठीक है, एक अनुपात चार में है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो है टोटल कितना है, पाँच, और सवाल में भी कितना है कि पाँच लीटर ही है। तो मैं इसको क्या करूंगा, इसको ब्रेक कर लूंगा, तो इससे मुझे पता चल जाएगा कि अलग से अल्कोहल कितना है, एक लीटर अल्कोहल है और वाटर कितना है उसमें, चार लीटर, ठीक है। तो एक लीटर अल्कोहल है और चार लीटर वाटर है, यानी कि टोटल कितना है, पाँच लीटर मेरे पास सोल्यूशन है, ठीक है। अब देखिए, अब एक और कॉन्सेप्ट आप यहाँ पर सीख लीजिए। देखिए कभी भी अगर आपको पानी और कोई चीज़ उसके साथ मिक्स करी हुई, मान लीजिए अल्कोहल ही अगर मिक्स किया हो, कुछ अमाउंट पानी हो और कुछ अल्कोहल हो, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि एक आप चम्मच डालिए और सिर्फ पानी निकाल लीजिए, तो क्या ये बात संभव है? ये बात बिल्कुल भी संभव नहीं है। जब आप उसमें पानी या निकालने के लिए कुछ भी आप निकालने की कोशिश करेंगे तो उसमें जिस अनुपात में वो होगा, अगर मैं कहूँ कि एक अनुपात अल्कोहल है और चार अनुपात पानी है, तो अगर आप एक चम्मच भी उससे निकालेंगे तो भी आपका एक अनुपात चार के ही अनुपात में आपका एक उसमें जो एक ड्रॉपलेट अगर उसमें पानी की आएगी तो चार ड्रॉपलेट आपकी किसकी आएंगी, अल्कोहल की आएंगी। तो जो भी ratio, जब भी किसी भी mixture से अगर ratio आप निकालते हैं, कोई भी चीज़ अगर आप उसमें कुछ भी अमाउंट निकालते हैं तो वो जो अमाउंट निकलता है वो उसी अमाउंट में निकलता है जिस अमाउंट में वो mixture में होता है। यानी कि मैं अपनी बात को फिर से एक बार दोहरा देता हूँ। देखिए जैसे कि यहाँ पर मैं क्या कहता हूँ कि एक अनुपात चार में दूध और पानी है, ठीक है। आपके एक ग्लास में दूध और पानी क्या है, एक अनुपात चार में है, ठीक है। तो अगर मैं इसमें से एक चम्मच निकालूं या फिर पूरा का पूरा ये जो मिश्रण है उसको निकालूं, उसमें से एक चम्मच भी निकालूंगा तो उसमें भी अगर एक ड्रॉपलेट दूध की आएगी तो चार ड्रॉपलेट्स पानी की आएंगी, या फिर अगर मैं पूरा निकालूंगा तो पूरे में अगर पाँच लीटर हो तो एक लीटर दूध बाहर आएगा तभी चार लीटर पानी आएगा। मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकता हूँ कि एक अगर मैं थोड़ा सा पानी निकालना चाहूँ तो वो डायरेक्ट थोड़ा सा पानी निकाल सकूँ, ठीक है। अगर वो मिश्रण है तो उसमें से क्या है, दोनों चीज़ें सेम अमाउंट में ही बाहर आएंगी, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को देखिए, अब इसमें क्या कहा गया है कि दो लीटर mixture को निकाला जाता है और उतना ही पानी डाला जाता है, ठीक है। तो जब दो लीटर mixture निकाला जाएगा तो वो किस अनुपात में आएगा, एक अनुपात चार के अनुपात में बाहर आएगा। तो एक अनुपात चार के अनुपात में बाहर आएगा। मैं कहता हूं कि अगर पाँच लीटर निकालता तो एक लीटर दूध, एक लीटर अल्कोहल बाहर आता और चार लीटर वाटर, यानी कि टोटल पाँच मेरे अकॉर्डिंग हर बार बाहर आएगा। और सवाल में सिर्फ कितना निकालना है, दो लीटर निकालना है। तो एक की वैल्यू आप यहाँ से निकालिए, तो एक की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, दो बटे पाँच, ठीक है।
एक की वैल्यू आपकी आ गई दो बटे पाँच, तो अब इससे आप निकाल लीजिए कि कितना कितना वो बाहर आएगा। तो अल्कोहल कितना बाहर आएगा, तो दो बटे पाँच भाग एक से मल्टीप्लाई होगा तो ये तो दो बटे पाँच ही रहेगा। तो अल्कोहल दो बटे पाँच बाहर आएगा और वाटर कितना बाहर आएगा, दो बटे पाँच से चार मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना आ जाएगा, आठ बटे पाँच। तो आठ बटे पाँच भाग आपका वाटर बाहर आ जाएगा, ठीक है। अब उसमें कहा क्या गया है कि जब इतना निकाला जाता है और सेम अमाउंट ऑफ वाटर उसमें ऐड कर दिया जाता है, यानी कि दो लीटर अगर mixture निकाला गया तो दो लीटर ही वाटर ऐड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा कि दो लीटर वाटर ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए वाटर कितना आपका ऐड हुआ, आठ बटे पाँच भाग तो गया और दो भाग पूरा पूरा दो लीटर जो है उसमें आ गया, और जबकि अल्कोहल क्या है, सिर्फ दो बटे पाँच भाग आपका गया ही गया है, ठीक है। तो आप जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ कि एक अनुपात चार के अनुपात में था और यहाँ पर मैंने जब इसका ratio निकाल लिया था तो ये एक लीटर आ गया था और ये चार लीटर आ गया था। तो अब ये अल्कोहल है और ये वाटर है, तो ये क्या है कि अल्कोहल जब एक लीटर है इसमें से कितना minus two by five litre इससे निकाला गया है और ये वाटर कितना निकाला गया है, माइनस एट बाई फाइव ये निकाला गया है, लेकिन इसमें दो लीटर वाटर और साइमल्टेनियसली ऐड कर दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये कितना बचेगा, जब आपका अल्कोहल एक था, एक लीटर था, उसमें से दो बटे पाँच लीटर निकाल लिया तो अब ये कितना बचेगा आपका तीन बटे पाँच लीटर बचेगा, जबकि आपका वाटर कितना बचेगा, तो देखिए दो है, दो माइनस एट बाई फाइव करेंगे तो पाँच दूनी दस, दस में से आठ बचेगा तो ये कितना बचेगा दो बटे पाँच, ठीक है। तो ये कितना आपका बचेगा, ये आप इसको ऐड कर लीजिए, चार प्लस दो बटे पाँच ये कितना हो जाएगा, पाँच चौके बीस, ये बाईस बटे पाँच आपका ये वाटर बच जाएगा, ठीक है। तो ये आपका नया ratio आ जाता है कि अगर आपका नए उसमें अल्कोहल देखिए पाँच से पाँच तो आपका कट जाएगा, तो ये क्या है कि तीन ratio बाईस यानी कि तीन अनुपात बाईस के अनुपात में आपके पास अल्कोहल और वाटर आ जाएगा। तो अब क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, tell amount of alcohol in the new mixture, नए मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा बताइए। तो अल्कोहल कितना है, तीन भाग है, तीन भाग है कितने में से, टोटल पच्चीस में से। या फिर अगर इसका ratio के बजाय ये पूछा जाए कि percentage में अगर आपको चार ऑप्शन दिए हो तो ये कितना हो जाएगा, तीन बटे पाँच पच्चीस है, इसको चार से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिए तो ये कितना हो गया बारह बटे सौ, यानी कि बारह परसेंट आपका टोटल अल्कोहल बचा होगा, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी अक्सर आते हैं पेपर्स में और काफ़ी टाइम अगर आपको इस तरह ये कॉन्सेप्ट अगर आप किसी भी और तरीके से लगाएंगे तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसको आप एक बार समझ लीजिए, हो सकता है आपको थोड़ा सा एक बार में दिक्कत आए, बट आप इसको एक बार समझ लेंगे तो आप बहुत आसानी से इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकेंगे। इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगर आपको किसी भी पार्ट में ऐसा लगता है कि आपको ये चीज़ आती है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं काफ़ी चीज़ें एक ही वीडियो में कवर करता हूँ। तो आप किसी भी चीज़ को अगर ऐसा लगता है कि आप स्किप आपको आती है तो आप उसको स्किप करके नेक्स्ट पार्ट को देख लीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं एक बार फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, जिन लोगों को अगर एक बार में नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से देख लेंगे।
देखिए क्या कह रहा है, ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन भी है, थोड़ा सा बेटर क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि अगर दूध और पानी के 20 लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात तीन है, ठीक है। इससे 4 लीटर मिश्रण को निकालकर इसमें 4 लीटर दूध डाला जाता है, ठीक है। तो नए मिश्रण में दूध और पानी का क्या अनुपात होगा, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो मैंने क्या बोला कि पहले आप लिख लीजिए कितने लीटर मिश्रण है आपके पास टोटल, ये कितना है 20 लीटर है, और इसमें मिल्क और वाटर का ratio कितना है फाइव ratio थ्री, ठीक है। तो पहले क्या है, ये तो ratio है, इससे आप रियल क्वांटिटी निकाल लीजिए। तो ये कितना है टोटल मेरे अकॉर्डिंग 8 है और सवाल में टोटल कितना है 20 है। तो मेरे अकॉर्डिंग एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी बीस बटे आठ, यानी कि इसको मैं थोड़ा सॉल्व कर लेता हूँ, 4 से कट जाएगा तो ये कितना आ जाएगा पाँच बटे दो, ठीक है। तो एक की वैल्यू आपकी आ गई पाँच बटे दो, तो पाँच की वैल्यू कितनी आ जाएगी पचम पच्चीस बटे दो, ठीक है, पंद्रह बटे दो, ठीक है। तो देखिए टोटल अमाउंट अब आपको कितना पता है 20 लीटर है, ठीक है। तो अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि इससे 4 लीटर मिश्रण निकाल कर इसमें 4 लीटर ही दूध डाल दिया था, ठीक है। तो अब आपको पता है कि टोटल मिश्रण में मिल्क कितना है पच्चीस बटे दो लीटर और वाटर कितना है पंद्रह बटे दो लीटर, ठीक है। तो टोटल अमाउंट मेरे अकॉर्डिंग कितना है 20 लीटर, ठीक है। लेकिन सवाल में कितना निकाला जा रहा है, सिर्फ 4 लीटर मिश्रण निकालना है, यानी कि कितने भाग निकालना है, तो एक की वैल्यू मैं निकालूंगा तो ये कितनी आ जाएगी चार बटे बीस या फिर एक बटे पाँच, ठीक है। यानी कि एक बटे पाँच भाग आपका निकाला जा रहा है टोटल में से, ठीक है। तो देखिए मिल्क कितना निकल जाएगा उससे मुझे भी अंदाजा लग जाएगा, तो ये कितना वन बाई फिफ्थ इसका निकलेगा, तो ये पच्चीस बटे दो है, तो इसका कितना भाग निकल जाएगा माइनस में एक बटे पाँच करेंगे तो ये कितना आ जाएगा माइनस का फाइव बाई टू मिल्क निकलेगा और इसका वन बाई फाइव करेंगे तो ये माइनस का थ्री बाई टू वाटर आपका निकलेगा, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि 4 लीटर दूध उतना ही अमाउंट यानी कि 4 लीटर दूध ऐड कर दिया जाता है, तो 4 लीटर मिल्क आप इसमें ऐड कर दीजिए, तो ये कितना हो गया 4 लीटर मिल्क आपने ऐड कर दिया, ठीक है। तो अब ये क्या आ जाएगा चार माइनस पाँच बटे दो, यानी कि ये टोटल कितना आठ माइनस पाँच, इसको सॉल्व कर लीजिए दो, यहाँ पे आठ माइनस पाँच यानी कि तीन बटे दो, ठीक है। तो तीन बटे दो मिल्क आपका ऐड हो जाता है और यहाँ पर तीन बटे दो मिल्क, तीन बटे दो लीटर आपका वाटर निकल जा रहा है, ठीक है। तो अब आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा 25, और यहाँ पर ये तीन बटे दो मिल्क, यहाँ तो पॉजिटिव वैल्यू है, यहाँ पे निगेटिव है, तो इसमें आपका ऐड हो जाएगा मिल्क, तो ये कितना आ जाएगा दो नीचे कॉमन और 25 और तीन अट्ठाईस, ठीक है। तो ये कटेगा तो ये कितना, अब जो है 14 लीटर आपके पास दूध होगा और 15 माइनस तीन करेंगे तो बारह, बारह बटे दो यानी कि 6 लीटर अब आपके पास सिर्फ वाटर बचेगा, ठीक है। तो नया जो ratio होगा वो कितना आ जाएगा, दो से काट दीजिए तो सात ratio तीन यानी कि सेवन ratio थ्री आपके पास अब नए mixture में मिल्क और वाटर का ratio कितना होगा सेवन ratio थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन से जब आपसे पूछा जाए कि नए मिश्रण में अनुपात क्या होगा, इस तरह के क्वेश्चंस के लिए आप क्या करते हैं, आप ratio पे चले जाइए, बेसिक एकदम तरीके से आप इसको सॉल्व कीजिए और आप इस तरह क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जितने भी क्वेश्चंस होंगे उनमें हम लोग Alligation का यूज करके सॉल्व करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन भी क्या कह रहा है कि एक बर्तन में अम्ल और पानी का घोल है जिसमें अम्ल कितना है, छत्तीस प्रतिशत है, ठीक है। तो एसिड की वैल्यू आपको बोली गई कि एसिड कितना है, थर्टी सिक्स परसेंट अमाउंट है, ठीक है। अब इसमें से क्या कहा है कि इससे चार लीटर घोल निकाल कर उसमें उतना ही पानी डाल दिया जाता है, तो कुछ पानी आपको ऐड करना है, बाकी चीज आपके पास है, ठीक है। तो वाटर आपको ऐड कर दिया गया है, तो मिश्रण में अब अम्ल तीस प्रतिशत हो जाता है, तो अब जो एसिड है वो कितना हो जाता है, थर्टी परसेंट हो जाता है। देखिए यहाँ पे अब आपको क्या है, रिजल्ट दे दिया गया है कि रिजल्ट क्या है कि अब नेट रिजल्ट क्या है कि थर्टी परसेंट एसिड फाइनली आपके पास हो जाता है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि प्रारंभ में घोल कितना था, ठीक है। क्वेश्चन को आप बहुत ध्यान से देखिएगा कि पूछा गया कि initially how much litre of solution was there, ठीक है। तो इनिशियली सॉल्यूशन आपको बताना है। तो अब आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो देखिए जब आपको क्या है, पानी मिलाया जा रहा था सॉल्यूशन में, कुछ अमाउंट इसका एसिड का जो भी mixture था उसको निकाल करके उसकी जगह पे क्या डाला जा रहा था, वाटर डाला जा रहा था। तो वाटर में एसिड कितना होगा, जीरो परसेंट होगा। मैं मानता हूं कि वाटर जो है कैसा है, प्योर वाटर लिया गया होगा, तो उसमें एसिड कितना होगा, जीरो परसेंट। तो अब आप इसको Alligation लगाएंगे तो ये कितना आ जाएगा, जीरो से तीस का डिफरेंस तीस और छत्तीस से तीस का डिफरेंस कितना आ जाएगा, छः। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, छः पंचे तीस, पाँच अनुपात एक, ठीक है। तो अब मैंने आपको बताया था कि पाँच वहां पर क्या होता है कि कितना अमाउंट आपका एसिड लिया गया था। इनिशियली एक बॉटल रही होगी जिसके मैं छह टुकड़े अगर कर दूं, एक दो तीन चार पाँच और ये छह, ठीक है। तो ये कुछ इतना भरा हुआ था जिसमें से कि इतना पहले इनिशियली वो पूरा भरा हुआ था, लेकिन क्या किया गया कि सिर्फ इसका जो एक बटे छहवां भाग था उसको खाली किया गया और उसकी जगह पर क्या डाल दिया गया, पानी डाल दिया गया, ठीक है। तो ये जो एक है ये क्या शो करता है कि कितना वाटर डाला गया, ठीक है। और ये पांच क्या शो करता है कि ये जो है कितना यूज किया गया और कितना एक भाग ये जो जितना वाटर डाला गया उतने की जगह वहां पर खाली करी गई, ठीक है। तो एक की वैल्यू देखिए सवाल में की गई है, क्वेश्चन में आपको एक की वैल्यू दी गई है कि कितना चार लीटर पानी आपका डाला गया, तो एक की वैल्यू आपको पता चल गई चार। तो पूछा क्या गया, प्रारंभ में घोल कितना था, तो प्रारंभ में घोल क्या पांच लीटर था, नहीं, प्रारंभ में घोल आपका कितना था, छह लीटर था, ठीक है। तो एक की वैल्यू अगर चार है तो छह की वैल्यू कितनी, चार से मल्टीप्लाई कर दिए, छह चौको चौबीस, ठीक है। यहीं पर अगर आपको सवाल में पूछा जाता कि कितना आपका प्रतिशत एसिड था, तो आप क्या करते हैं कि पहले आप छह की वैल्यू निकालते हैं, यानी कि चौबीस लीटर। तो चौबीस लीटर तो इनिशियली सॉल्यूशन था और इसका भी कितना, सिर्फ थर्टी सिक्स परसेंट जो है ये एसिड था। कई बार क्वेश्चन इस तरह से आया हुआ है कि वो ये पूछता है कि इनिशियली कितना एसिड था। यहाँ पर जैसे कि क्वेश्चन में क्या है, घोल पूछा गया, फिर सॉल्यूशन पूछा गया, इसी की जगह पूछा जाता कि how much litres of acid was initially there, ठीक है। तो इनिशियली एसिड आपका चौबीस लीटर नहीं था, चौबीस लीटर तो पूरा सॉल्यूशन था, उसमें काफी तो पानी भी है, तो सिर्फ उसका थर्टी सिक्स परसेंट जब आप निकालेंगे तो वो आपका एसिड होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपका SSC CGL 2006 का पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, इसको समझ लीजिए। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक जब में द्रव ए और द्रव बी है, इनके मिश्रण का अनुपात किस अनुपात में है, चार अनुपात एक के अनुपात में। अगर ए चार है तो बी कैसा है, पांच, बी एक है अगर ए चार है, ठीक है। जब दस लीटर के मिश्रण को निकाल कर दस लीटर द्रव डाला जाता है, यानी कि इसका क्या है, इसका कुछ पूरा अमाउंट था इसमें, उसमें से कितना दस लीटर निकाला गया और उसकी जगह पे दस लीटर क्या है सिर्फ बी डाल दिया गया, ठीक है। तो अब क्या पूछ रहा है कि द्रव ए और द्रव बी का अनुपात भी दे दिया गया, तो नया जो मिश्रण है उसमें द्रव ए और द्रव बी कितना है, दो अनुपात तीन में है, ठीक है। तो प्रारंभ में द्रव ए की मात्रा पूछी गई है, ठीक है। तो अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, इसको लगाने के लिए आप थोड़ी सी एक चीज समझ लीजिए। जब द्रव बी डाला जा रहा होगा तो द्रव ए कैसा होगा, जीरो होगा, क्योंकि इसमें द्रव बी है उसमें ए की मात्रा तो मैं मानूँगा कि जीरो होगी, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, द्रव ए से लेके क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। तो इनिशियली द्रव ए कितना था, इनिशियली द्रव ए था फोर बाई फाइव, ठीक है। और जब बी से डाला गया तो उसमें द्रव ए कितना रहा होगा, जीरो। और फाइनली जब आपका जब द्रव ए होगा उसमें कितना होगा, ये फाइनल आपका सोल्यूशन है, इसमें द्रव ए कितना है, दो बटे पांच, ठीक है। जो टोटल मेरा अमाउंट है वो कितना है, ए है, ये कितना है दो, और टोटल अमाउंट में से कितने में से, दो और तीन पांच में से, ठीक है। तो दो बटे पांच, ठीक है। तो ये आपका आ गया Alligation. अब आप इसमें Alligation लगा दीजिए, तो मैंने बताया था ये ratio होते हैं, तो पांच से आप तीनों जगह मल्टीप्लाई कर दीजिए, जीरो में पांच का मल्टीप्लीकेशन जीरो ही रहा, ठीक है। तो ये कितना अंतर आ जाएगा, ये कितना है, जीरो से दो का अंतर दो और चार से दो का अंतर दो, तो इसका मतलब क्या आ गया, एक अनुपात एक, यानी कि क्या हो गया आपका कि वो आधा खाली किया गया होगा और तब उसमें बी जो है डाला गया होगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में देखिए एक की वैल्यू कितनी आ गई मेरी, एक वही है कि कितना अमाउंट बी डाला गया, तो एक की वैल्यू सवाल में कितनी कही गई कि दस लीटर डाला गया है, तो एक की वैल्यू आपकी कितनी है दस, तो आपका आंसर यहाँ पर क्या आ जाएगा कि एक की वैल्यू दस है तो दो पूछा गया होगा टोटल, तो दो की वैल्यू कितनी आ जाएगी बीस। लेकिन देखिए आपने क्वेश्चन फिर ध्यान से नहीं पढ़ा, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, प्रारंभ में द्रव ए की मात्रा कितनी थी, जबकि इनिशियली भी तो आपका द्रव ए भी था और द्रव बी भी था, जबकि जो आपने ये दो निकाला ये तो टोटल सॉल्यूशन निकाल दिया, तो टोटल सॉल्यूशन कितना है बीस लीटर, ठीक है। तो बीस लीटर जो टोटल सॉल्यूशन है उसमें से द्रव ए कितना है, द्रव ए था चार बटे पांच, ठीक है। तो चार बटे पांच आप इसका करेंगे तो पांच से ये कटेगा तो ये चार बार, तो ये टोटल कितना आ जाएगा सोलह लीटर सॉल्यूशन में ए द्रव ए जो था वो सोलह लीटर था। आपके इसके चारों ऑप्शंस कैसे होंगे, आपका फर्स्ट पार्ट होगा सोलह, सेकंड पार्ट होगा बीस, थर्ड पार्ट होगा ट्वेंटी फोर, या इस तरह से ही होगा। तो आप ज्यादातर लोग इसमें क्या है कि बीस लगा देते हैं आंसर, जबकि ये गलत हो जाता है, आपका आंसर कितना आता है सिक्सटीन, ठीक है। तो ये चीज आप समझ लीजिए, कई बार इस जल्दी जल्दी में भी ये गलतियां हो जाती हैं, अगर आपकी इनको प्रैक्टिस नहीं हो तो फिर इस तरह की गलतियां बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब ये भी क्वेश्चन जो है वो SSC CGL 2012 में पूछा गया है, इसको देख लेते हैं। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन कि एक बर्तन में एक द्रव भरा हुआ है, इसमें तीन भाग पानी है और पांच भाग अल्कोहल है, ठीक है। तो तीन पार्ट अगर कैसा है वाटर है, तो पांच पार्ट क्या है आपका अल्कोहल है, ठीक है। इसमें से कितना मिश्रण निकालकर उतना ही पानी भर दिया जाए कि इसमें आधा पानी और आधा अल्कोहल है। अब देखिए क्वेश्चन कितना अच्छा क्वेश्चन है, क्या कहता है कि कितना अमाउंट मिश्रण निकाला जाए, वो यही पूछ रहा है कि कितना अमाउंट मिश्रण निकाला जाए और उतना ही पानी भर दिया जाए। पानी अब भरना है, ये चीज उसने बता दी कि भरना क्या है आपको वाटर, ठीक है। तो फाइनली क्या हो जाए कि आधा पानी और आधा वाटर हो जाए। देखिए कई लोगों को इसमें कंफ्यूजन होता है कि सर आधा पानी आधा वाटर का मतलब क्या हुआ। आधा पानी आधा वाटर का मतलब हुआ कि वन ratio वन में वो आ जाए, ठीक है। वन अगर आपका वाटर हो तो वन अल्कोहल हो, ठीक है। तो अब आपको देखिए इसमें रिजल्ट दे दिया गया कि वन ratio वन में आता है और यहाँ पर क्या दे दिया गया, वाटर दे दिया गया है। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है, लेकिन उसकी लैंग्वेज इतनी अजीब सी थी कि कई लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट भी नहीं किया था, ठीक है। तो अब क्या कह रहा है, कितना अमाउंट आपका ये बताना है कि कितना मिश्रण निकाला जाए और उतना ही मिश्रण पानी डाला जाए। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब क्योंकि यहाँ पे वाटर है तो मैं किससे सॉल्व करूंगा इसको, अल्कोहल से। तो इनिशियली अल्कोहल कितना था, पांच बटे टोटल कितना है आठ, तो पांच बटे आठ भाग अल्कोहल था। और वाटर में कितना होगा अल्कोहल, जीरो। और कितना चाहिए मुझे, एक बटे दो भाग अल्कोहल बचे फाइनली, क्योंकि एक अनुपात एक हो जाए तो एक बटे टोटल कितना दो, ठीक है। तो अब ये क्योंकि ratio होता है तो मैं आठ से मल्टीप्लाई करूंगा सीधे, तो यहाँ पर जब आठ से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना बचेगा चार, और यहाँ पर आठ से मल्टीप्लाई करूंगा तो जीरो, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा पाँच, जीरो और चार, इसमें मैं ratio ले लूंगा तो ये कितना आ जाएगा चार अनुपात एक, ठीक है। अब देखिए चार अनुपात एक का मतलब क्या हुआ होगा कि जो इनिशियली सॉल्यूशन रहा होगा वो कैसे कुछ पांच भागों में रहा होगा, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो इसका एक भाग जो है वो हटाया गया होगा और उसकी जगह पर क्या है वाटर डाल दिया गया होगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि कितना मिश-, कितना मिश्रण निकालकर उतना ही पानी भर दिया जाए। तो मैं क्या बोलूंगा, एक बटे पांच भाग मिश्रण निकालकर अगर आप उतना ही पानी भर देंगे तो आधा पानी और आधा अल्कोहल हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई फाइव आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन था, लेकिन अगर आपको लैंग्वेज पढ़ना नहीं आया तो फिर आपके लिए काफी डिफिकल्ट हो सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। अब ये क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ये क्या कह रहा है कि एक मिश्रण में मदिरा और पानी का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक है, ठीक है। मिश्रण में से कितना भाग निकाला जाए और उतना ही पानी मिलाया जाए कि मिश्रण में मदिरा और पानी का अनुपात कितना हो जाए, एक अनुपात एक हो जाए, ठीक है। तो इजी सा क्वेश्चन है, फिर से क्या है, पानी आपको मिलाना है मिश्रण निकाल के, ठीक है। तो पानी है तो अब, अब मैं किससे सॉल्व करूंगा, मदिरा से, ठीक है। तो मदिरा का अनुपात देखिए कितना है, तीन अनुपात एक में है। तो इनिशियली मदिरा कितनी है, तीन बटे चार है, ठीक है। और पानी जब मिलाया जाएगा तो उसमें मदिरा कितनी हो जाएगी, जीरो, ठीक है।
और फाइनल mixture में मदिरा कितनी है, एक बटे दो, ठीक है। तो चार से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तीनों रेशियोज में, तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ से चार कटेगा, यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना दो बचेगा और जीरो तो जीरो ही रहेगा, तो तीन जीरो और यहाँ पर कितना आ जाएगा दो, ठीक है। तो अब ratio alligation लगा लीजिए तो ये कितना आ जाएगा दो और तीन और दो का अनुपात एक, ठीक है। तो ये आपका फाइनल ratio आ गया। अब आपको पता है कि क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, मिश्रण में मदिरा और पानी का कितना भाग निकाल कर मिलाया जाए, तो आप बता सकते हैं कि इससे एक बटे तीन भाग अगर आप निकाल कर उतना ही पानी मिला देंगे तो आपको फाइनल जो भी रिजल्टेंट चाहिए वो आपको मिल जाएगा। देखिए ये भी क्वेश्चन दो हज़ार ती-, दो हज़ार चार में SSC CGL के पेपर में पूछा गया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, मैं सिर्फ SSC CGL की ही बात नहीं कर रहा हूँ, ये कई पेपर्स में पूछे जा चुके क्वेश्चंस हैं, तो इंपॉर्टेंट है, आप इन सभी को बहुत ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये एक थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है, इसको समझ लीजिए। इस तरह के भी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं आपके पेपर में, बैंक वगैरह के एग्जाम्स में बहुत क्वेश्चंस इस तरह से पूछे जाते हैं। देखिए इसमें क्या कहता है, एक बर्तन में कुल 40 लीटर दूध था। इनिशियली क्या होता है कि प्योर फॉर्म में एक कोई भी लिक्विड कंप्लीटली फिल्ड होता है, ठीक है। और उसके बाद उसमें क्या करते हैं कि कुछ अमाउंट उसका निकाल कर उसमें कुछ इम्प्योरिटीज डालते जाते हैं, कुछ उसमें एडल्ट्रेशन करते जाते हैं, ठीक है। तो 40 लीटर क्या बोल रहा है, इनिशियली दूध था जो कि प्योर मानते हैं, ठीक है। उसमें क्या किया जाता है, 4 लीटर मिश्रण निकाल कर इसमें उतना ही पानी आपका डाल दिया गया, ठीक है। और यह क्रिया आपकी कितनी दो बार दोहराई जाती है, ठीक है। तो अब क्या पूछ रहा है कि शुद्ध दूध कितना होगा। देखिए इसको करने का एक तो फॉर्मूला भी होता है डायरेक्ट, बट मैं आपको कहूँगा कि आप इसको क्या कीजिए, आप इसको समझ लीजिए और उसी तरीके से करेंगे तो आपके लिए आसान पड़ेगा, क्योंकि फॉर्मूलेज वगैरह का यूज मैं बताऊंगा कहाँ पर आप कीजिए, बट इस तरह के क्वेश्चन को आप बगैर फॉर्मूला के ही आप आसानी से करेंगे। देखिए इसमें आपको क्या करना है कि कितना मिश्रण निकाला जा रहा है, तो देखिए 4 लीटर मिश्रण निकाला जा रहा है और उतना ही पानी मिलाया जाएगा हमेशा इस तरह के क्वेश्चंस में। तो इसमें आप क्या कीजिए कि ये जो अमाउंट है ये 4 लीटर, ये आप हमेशा चेक कर लीजिए, ये जो 4 लीटर है ये इनिशियल जो अमाउंट था 40, ठीक है, इसका कितना परसेंट था, ये जो 4 है ये 40 का कितना परसेंट है ये आप निकाल लीजिए, ठीक है। आपने अगर percentage वगैरह देखा होगा तो बहुत ही इजीली कर पाएंगे, अगर नहीं देखा है तो उसकी भी लिंक वगैरह आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो 4 और 40 है तो बहुत ही ईजी वैल्यूज हैं, तो ये कितना आ जाएगा 10% आपका आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि हर बार आपका क्या है 10% अमाउंट जो है वो एडल्ट्रेट हो जा रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि अगर 10% निकाला जा रहा होगा तो हर बार कितना है, हर बार, क्योंकि यही क्रिया दो बार और दोहराई जानी है, तो हर बार मैं ये मानता हूं कि 10% जो है उसका अमाउंट निकल जाता है और उसकी जगह पर क्या आ जाता है, पानी आ जाता है, ठीक है। तो अब क्योंकि ये पूछा गया है शुद्ध दूध कितना होगा, तो अब आप क्या कीजिए, इनिशियली मान लीजिए कि 100 आपके पास अमाउंट था टोटल, ठीक है, और 100 की वैल्यू कितनी है, 40 लीटर्स है, मैं उसको बाद में वैल्यू निकाल लूंगा, बट आप अभी क्या कीजिए कि आप मान लीजिए कि 100 लीटर्स आपके पास टोटल दूध था, ठीक है। तो टेन परसेंट जब आपका पहली बार दूध निकाला गया होगा और उसकी जगह पानी डाला गया होगा तो शुद्ध दूध कितना बचेगा ये आपका डायरेक्टली आ जाता है कि टेन परसेंट आप इसका घटा दीजिए। तो इसका टेन परसेंट तो दस होता है, तो ये कितना आ गया नब्बे। तो पहली बार के बाद अगर पूछता कि कितना उस पे दूध बचा होगा तो टेन परसेंट क्योंकि निकाला गया पहली बार में, तो दस परसेंट उसका चार लीटर निकाला गया होगा, तो उसमें कितना सिर्फ छत्तीस लीटर दूध बचा होगा और उसमें क्या हो गया होगा पानी। तो पहली बार तो बहुत ईजी होता है, पहली बार देखिए आपका चालीस लीटर है, उसने कितना चार लीटर निकाला तो अब क्या छत्तीस लीटर दूध बचा, बाकी तो अब आप पानी मिलाया। लेकिन जब दूसरी बार आप उसमें निकालेंगे तो अब कुछ दूध भी गया होगा और कुछ पानी भी बाहर गया होगा और आया क्या होगा सिर्फ पानी। तो इस केस में आप डायरेक्ट उसको नहीं कर सकते, इसलिए मैंने क्या बताया कि आप percentage निकाल लीजिए, ठीक है। तो हर बार ये कितना है, इनिशियली जितना था आप उसका percentage हर बार लेंगे, ठीक है। तो इनिशियली कितना था चालीस, तो उसका परसेंट जब आपने पहली बार लिया तो टेन परसेंट आया, तो टेन परसेंट सौ में से घटाया तो अब कितना है नब्बे परसेंट प्योर है, ठीक है। अब इसके बाद फिर से क्योंकि उसने चार लीटर ही हर बार निकाला है तो फिर से टेन परसेंट आप इसका घटाएंगे तो इस नब्बे का दस प्रतिशत कितना नौ, तो अब कितना है इक्यासी प्रतिशत आपका प्योर उसमें दूध होगा, ठीक है। और ये कौन सी वैल्यू है, ये तब है जब दूसरी बार इस क्रिया को किया गया है। लेकिन ये क्रिया कितनी बार, दो बार और दोहराई गई, यानी कि एक बार तो करी ही गई, एक बार यहाँ पर ये हो गई है, इसके बाद दो बार और दोहरानी, तो आपने एक बार कर ली, एक बार आपको और करना है, ठीक है। तो इसमें एक बार और आप इसका टेन परसेंट घटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा एट पॉइंट वन, और एट पॉइंट वन जब आप इसमें से घटाएंगे तो देखिए कितना आ जाएगा, अस्सी में आप आठ घटा दीजिए तो बहत्तर और एक तिहत्तर, तो तिहत्तर दशमलव एक आपका ये वैल्यू आ गई कि इस समय प्योर फॉर्म में वो दूध कितना होगा, सेवेंटी थ्री पॉइंट वन आपके पास प्योर फॉर्म में दूध होगा, ठीक है। तो यही पूछा भी गया है कि अब शुद्ध दूध कितना होगा, ये percentage में पूछा था तो आपका इतना आ जाएगा सेवेंटी थ्री पॉइंट वन, या फिर अगर आप एग्जैक्ट लीटर्स में निकालना हो तो आप इसको क्या करेंगे seventy three point one divided by hundred multiplied with forty litres, क्योंकि फोर्टी लीटर्स को मैंने ये माना हुआ था। हालांकि इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें percentage में ही पूछा जाता है, तो आप इसको ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसको आप वैल्यूज में भी निकाल सकते हैं कि कितना लीटर्स आपका प्योर मिल्क बचा होगा, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये जो क्वेश्चन था ये SSC CGL 2012 में पूछा गया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक बर्तन में कुल साठ लीटर दूध था, ठीक है, जिसमें से छह लीटर मिश्रण निकालकर इसमें उतना ही पानी मिला दिया जाता है। यह क्रिया दो बार और दोहराई जाती है, तो अब शुद्ध दूध कितना होगा। और इसमें जो ऑप्शंस थे वो आपके percentage में गिवन थे, ठीक है। इसमें जो भी आपके ऑप्शंस थे वो सारे किसमें थे, percentage में गिवन थे। तो क्योंकि ये भी क्रिया कितनी बार, दो बार और दोहराई जा रही है, तो आपका सेम ही आ जाएगा इसमें। तो पहली बार हंड्रेड मैंने मान लिया, तो सिक्स लीटर्स सिक्सटी का कितना है, टेन परसेंट है, तो ये कितना आ जाएगा, पहली बार में आप इसका टेन परसेंट घटाएंगे टेन, तो ये कितना आ जाएगा नाइन्टी। फिर से इसका टेन परसेंट कितना हो जाएगा नौ, नौ घटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा अस्सी। फिर से इसका टेन परसेंट ये कितना घटाएंगे एट पॉइंट वन, तो ये कितना आ जाएगा सेवेंटी थ्री पॉइंट वन, ठीक है। तो ये आपका आ गया 73.1%। तो ये इसके ऑप्शंस कुछ ऐसे ही थे, 70, 72 इसी तरह से थे। तो 73.1 जो है आपका ये करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस तरह के। अब देखिए इसमें एक फॉर्मूला भी बनता है, उसका कैसे यूज करते हैं वो भी चलिए सीख लेते हैं। पहले एक और ये क्वेश्चन देख लीजिए। एक क्या कह रहा है कि एक बर्तन जिसमें शुद्ध दूध है, ठीक है, पहले जो है शुद्ध दूध गिवन है और इसके 20% को पानी से बदल देते हैं। मतलब वो अब इस बार क्या है, डायरेक्ट आपके, अगर आपको ये तरीका पता था तो आप बहुत इजीली कर पाएंगे। देखिए इस जगह पर आपको फॉर्मूला हो सकता है आप करेक्टली ना अप्लाई कर पाएँ, बट अगर आप इस तरीके से कर रहे थे तो आप आसानी से कर सकेंगे। क्या बोल रहा है कि इसके 20% को पानी से बदल देते हैं, तो यह क्रिया कुल 3 बार दोहराई जाती है। तो अब शुद्ध दूध का प्रतिशत क्या होगा? तो इनिशियली मैंने क्या माना, 100% था, और वो क्या हर बार बोल रहा है कि 20% को पानी से बदल देते हैं, तो हर बार 20% को बदलना है, तो कुल कितने बार बदलना है, 3 बार बदलना है। तो मैं पहली बार बदलूंगा तो कितना 80% आ जाएगा, दूसरी बार इसका 20% निकालूंगा तो इसका 20% कितना आ जाएगा, 16, तो अब ये कितना बचेगा, 64, और इसका फिर से 20% निकालिए तो ये कितना आ जाएगा, देखिए 10% कितना होता है 6.4, और 20% कितना हो जाएगा 12.8, ठीक है। तो अब आप ये इसमें घटा दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, 64 में 10 घटाइए, 54 में 2 घटाइए, 52, और उसमें आप घटाएंगे तो 51.2, ठीक है। तो 51.2% जो है वो अभी आपका प्योर उसमें मिल्क बचा होगा और बाकी क्या हो जाएगा आपका वाटर हो जाएगा, ठीक है गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक बर्तन में कुल 60 लीटर दूध था। ये भी क्वेश्चन SSC CGL 2012 में पूछा गया है। ये क्या क्वेश्चन कह रहा है कि एक बर्तन में कुल 60 लीटर दूध था जिसमें से 12 लीटर मिश्रण निकालकर इसमें उतना ही पानी मिला दिया जाता है। यह क्रिया एक बार और दोहराई जाती है, तो अब दूध और पानी कितना होगा, ठीक है, अनुपात बताना है, ratio of milk and water अब कितना होगा। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप 12 निकाल लीजिए, 60 का कितना परसेंट होता है, तो 12 एक बटे पाँच, बारह पंचे साठ, एक बटे पाँच कितना होता है, 20% आपका होता है, ठीक है। तो ये क्रिया कितने बार, एक बार निकाली गई और एक बार और दोहराई गई, यानी कि कुल दो बार आपको करनी है। तो इनिशियली मान लीजिए कि टोटल दूध कितना था, 100% था, तो एक बार जब आप करेंगे 20% उसका घटाएंगे तो कितना 80 आ जाएगा, और फिर से आप 20 निकाल देंगे तो 80 का 20% कितना होता है, 16, तो 80 में 16 घटा दिए तो आपका कितना आ जाएगा, 64, ठीक है। तो अगर इनिशियली आपका प्योर मिल्क कितना था, 100 था, तो अब कितना बचेगा, सिर्फ 64, ठीक है। तो अब क्या पूछा गया है कि अब दूध में पानी, दूध और पानी का अनुपात क्या होगा, तो दूध अब प्योर कितना बचा मेरे पास, सिर्फ 64, और टोटल था कितना, 100%, तो अब इसमें पानी कितना मिक्स हो चुका होगा, 36, ठीक है। तो ये आपका नया रेशियो आ गया। अब इसको देखिए आप किससे काट सकते हैं, इसको 2 से डिवाइड कर दिए तो ये 32 आ जाएगा, ये 18 आ जाएगा, एक बार और 2 से कट जाएगा तो ये 16 अनुपात 9 आ गया, ठीक है। तो ये 16 अनुपात 9 आपका ये फाइनल आंसर हो जाएगा, क्योंकि ratio पूछा गया है, तो ratio of milk and water अब क्या होगा, तो 16 अनुपात 9 के अनुपात में अब दूध और पानी होगा, ठीक है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक कनस्तर में मिट्टी का तेल भरा हुआ है, इसमें से 8 लीटर मिट्टी का तेल निकाल कर उसमें उतना ही पानी मिला देते हैं और यह क्रिया 3 बार और दोहराई जाती है, ठीक है। तो क्या पूछता है कि यदि मिट्टी का तेल और पानी का फाइनल अनुपात उसने दिया हुआ है सोलह अनुपात पैंसठ, ठीक है, तो प्रारंभ में मिट्टी का तेल कितना था। अब देखिए कभी भी आपको Alligation और mixture के क्वेश्चंस में अगर आपको ratio गिवन हो, ठीक है, आपको ratio गिवन हो और पूछा क्या जाए कि प्रारंभ में मिट्टी का तेल कितना था, ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस के लिए आपको फॉर्मूला यूज कर लेना चाहिए, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस को आप फॉर्मूला से बहुत तेज कर पाएंगे। अगर आप इसमें भी फॉर्मूले का यूज नहीं करेंगे तो फिर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को मैं आपको बोलूंगा कि आप फॉर्मूले से करिए, बस इसका फॉर्मूला में कैसे यूज होता है वो मैं आपको करना सिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए इनिशियली आपको ये पता है कि क्या था, कनस्तर में क्या था, मिट्टी का तेल था, ठीक है। तो आप पहले यहाँ पर लिख लीजिए कि आपको क्या है, केरोसिन ऑयल आपको इनिशियली लिया गया है, ठीक है, ताकि आपको ये पता रहे कि प्योर फॉर्म में जो चीज़ है वो इनिशियली थी क्या, तो इनिशियली केरोसिन था, ठीक है। उसमें से अब आप कुछ चीज़ें देख लीजिए कि कितना अमाउंट आपका निकाल कर उतना ही क्या भरा जा रहा है, तो उसमें क्या भरा जा रहा है, वाटर भरा जा रहा है, और हर बार कितना अमाउंट निकाला जा रहा है, 8 लीटर्स, ठीक है। तो 8 लीटर अमाउंट आपका वाटर हर बार उससे निकाला जा रहा है, सॉरी 8 लीटर आपका केरोसिन निकाला जा रहा है या फिर mixture, और हर बार 8 लीटर आपका क्या है, वाटर आपका 8 लीटर्स डाला जा रहा है, ठीक है। और यह क्रिया कितनी बार, एक बार तो करी गई और 3 बार और दोहराई गई, यानी कि कितने टाइम्स ये क्रिया होती है, ये क्रिया होती है टोटल 4 टाइम्स करी जाती है, ठीक है। तो मिट्टी का तेल और पानी का अनुपात दिया हुआ है, ठीक है। तो फाइनल जो mixture आपको मिला है उसमें क्या गिवन है, उसमें गिवन है कि मिट्टी का तेल यानी कि केरोसिन ऑयल कितना बचा और कितना उसमें पानी मिक्स हो चुका है, ठीक है। तो ये आपको ratio गिवन है, ठीक है। तो ये कितना है, सोलह अनुपात पैंसठ, ठीक है। तो अब इसका देखिए फॉर्मूला क्या होता है वो भी आप समझ लीजिए। इसका फॉर्मूला कुछ इस तरह से होता है कि एक साइड में आपको क्या लिखना होता है, ratio लिखना होता है, ratio लिखना होता है। Ratio किस चीज का होता है वो आप समझ लीजिए। ये जो ratio गिवन है इसी ratio को यहाँ पर लिखना होता है। ऊपर में क्या चीज आती है कि जो प्योर फॉर्म में था केरोसिन, ठीक है, ऊपर में ratio में आप लिखते हैं कि केरोसिन फाइनली, ये जो ratio होता है ये क्या लिखना होता है कि केरोसिन फाइनली अब कितना बचा ratio के फॉर्म में। तो देखिए केरोसिन कितना बचा, मिट्टी का तेल और पानी का अनुपात कितना है, सोलह अनुपात पैंसठ है, तो इसमें 16 क्या है, मिट्टी का तेल है, तो केरोसिन अब कितना बचा फाइनली 16, और अपॉन में क्या लिखना होता है, टोटल मिश्रण अभी कितना है, ठीक है। तो टोटल मिश्रण कितना है, 60 और 10 70 और 80 और 81, ठीक है। तो टोटल मिश्रण कितना है, 81, ठीक है। इस चीज को मैं फॉर्मूला यहाँ पर लिख देता हूँ। यहाँ पर क्या होता है कि शुद्ध मात्रा कितनी बची है, इसको मैं हिंदी में लिख देता हूँ कि शुद्ध मात्रा आपकी कितनी बची है, आप इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर सकते हैं। शुद्ध मात्रा कितनी बची है अपॉन में कुल मात्रा अब जो है, ठीक है। ये दोनों चीजें आपको किस फॉर्म में लिखनी है, ratio के फॉर्म में, उस ratio से जो कि गिवन होगा, ठीक है। फाइनल ratio जो गिवन होगा उससे आपको ये लिखना है कि शुद्ध मात्रा बटे कुल मात्रा। इसकी वैल्यू कितनी आ तो ये इक्वल टू होता है ब्रैकेट में वन माइनस जितनी भी क्वांटिटी आपकी क्या करी जा रही थी, रिप्लेस करी जा रही थी, ठीक है। यानी कि इसको मैं अगर x लिख दूं कि इतनी क्वांटिटी बार बार रिप्लेस करी जा रही थी, अपॉन में यहाँ पर क्या आता है, कैपेसिटी, ठीक है। यानी कि असल में जो कैपेसिटी है वो जो है, जो कि जनरली पूछी भी जाती है कि प्रारंभ में मिट्टी का तेल कितना था, तो क्योंकि प्रारंभ में मिट्टी का तेल कितना कंप्लीटली भरा हुआ था, तो जितनी भी बर्तन की कैपेसिटी होगी उतना ही आपका मिट्टी का तेल रहा होगा, ठीक है। तो वन माइनस एक्स जहां पर क्या है, कितना आपका रिप्लेस किया जा रहा है, अपॉन में सी क्या है, टोटल बर्तन की कैपेसिटी कितनी थी, ये हो जाता है one minus x upon C. और यही आपको जनरली पेपर में क्वेश्चंस में पूछा जाता है। एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पर कितनी दी हुई है, आठ लीटर बार बार रिप्लेस किया जाता था। टू दी पावर टी, यहाँ पर टी क्या है, कितने टाइम्स जो है ये प्रोसेस रिपीट किया गया, ठीक है। तो ये प्रोसेस कितने टाइम्स रिपीट हुआ है, ये प्रोसेस आपका फोर टाइम्स रिपीट हुआ है। तो चलिए इस क्वेश्चन को कंप्लीटली सॉल्व कर लेते हैं। तो ये कितना आ जाएगा आपका वन माइनस एट टाइम्स इसको आठ लीटर हर बार निकाला जा रहा था, रिप्लेस किया जा रहा था, अपॉन में टोटल कैपेसिटी ही मुझे पूछी गई है तो सी हो गया, टू दी पावर कितना, फोर बार इसको रिपीट किया गया, ठीक है। तो देखिए इस फोर को मैं क्या कर सकता हूँ, इस साइड मैं इसको ट्रांसफर कर सकता हूँ, तो ये कितना आ जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा ये चीज, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए दो की पावर चार होता है सोलह, तो यहाँ पर ऊपर में आ जाएगा दो और नीचे में कितना आ जाएगा इक्यासी, यानी तीन की पावर चार होता है इक्यासी, तो ये कितना आ जाएगा दो बटे तीन, ठीक है। तो इसको यहाँ पे फाइनली सॉल्व कर लेते हैं, one minus eight upon C की वैल्यू कितनी आ गई, टू बाई थ्री। तो इसको वन को इस साइड ले आइए तो एट अपॉन सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको एक साइड लाए, इसको इस साइड लाए, तो one minus two by three यानी कि वन बाई थ्री, ठीक है। तो सी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, सी की वैल्यू आ गई आठ गुणे तीन यानी कि 24 लीटर्स जो है इनिशियली आपका मिट्टी का तेल रहा होगा, ठीक है। इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखते हैं और आराम से इस चीज को समझ लेते हैं फिर से। जिन लोगों को नहीं समझ में आया हो एक बार आप फिर से देख लीजिए। देखिए सबसे पहले आप देखिए कि इनिशियली क्या भरा हुआ था, तो इनिशियली क्या भरा हुआ है, पानी से भरा हुआ एक पात्र है। तो इनिशियली आपका क्या है, आपको मिल गया कि प्योर फॉर्म में कौन सी चीज रहनी है, हमेशा पानी रहना है, ठीक है। अब इससे क्या किया जा रहा है, तीन लीटर मिश्रण निकाल के पानी बार बार डाला जा रहा है, पानी निकाल कर सॉरी दूध डाला जा रहा है। दूध इस बार मिश्रण को एडल्ट्रेट किससे किया जा रहा है, दूध से किया जा रहा है। और दूध कितना बार बार डाला जा रहा है, तीन लीटर्स डाला जा रहा है, ठीक है। तो यह क्रिया जब दो बार और दोहराने से दूध और पानी का अनुपात कितना हो गया है, सत्रह सौ एक और सत्ताईस हो गया, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। आपने क्या कहा कि जो प्योर फॉर्म में था वो क्या था, पानी था। तो पानी का यानी कि शुद्ध मात्रा जो है वो पानी की होगी, अपॉन में कुल मात्रा आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए अब ratio किसका दिया गया है, दूध और पानी का ratio दिया गया था, दूध और पानी का ratio ये कितना गिवन है, सत्रह सौ एक अनुपात सत्ताईस, ठीक है। तो आप ऊपर क्या रखेंगे, यहाँ पर जो ratio मैंने जो फॉर्मूला बताया उसमें ऊपर क्या आएगा, जो प्योर फॉर्म में जो चीज पहले थी वो चीज हमेशा ऊपर आएगी। तो पानी था पहले प्योर फॉर्म में तो पानी ऊपर आएगा, तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा सत्ताईस, और अपॉन में क्या लिखूंगा सत्रह सौ एक में सत्ताईस जोड़ दीजिए टोटल, क्योंकि अपॉन में कुल लिखना है। तो ये कितना हो जाएगा, सत्रह सौ एक में मैं सत्ताईस जोड़ दूंगा तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1720 और 1728, ठीक है। तो 1728 अपॉन में मैं लिख दूंगा, ये कितना आ जाएगा 1728, और इसको किसके इक्वल कर दूंगा, इसको इक्वल कर दूंगा, मैंने फॉर्मूला बताया था वन माइनस कितना रिप्लेस किया जा रहा है तीन लीटर्स, अपॉन में कितना आ जाएगा कुल मात्रा जो कि मुझे पूछी गई है, इनिशियली मिश्रण कितना था यही पूछा गया है, तो ये सी। अब देखिए ये प्रोसेस कितनी बार दोहराया गया है, ये प्रोसेस दोहराया गया है तीन बार, ठीक है। तो ये प्रोसेस तीन बार दोहराया गया तो मैं यहाँ पर पावर कितनी लिख दूंगा थ्री, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर जो सत्ताईस है, मैं इस थ्री को इस साइड ट्रांसफर कर देता हूँ तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो सत्ताईस बटे सत्रह सौ अट्ठाईस की पावर वन बाई थ्री हो गई। तो देखिए सत्ताईस आपको भी पता है कि ये तीन की पावर तीन होता है, तीन का स्क्वायर नौ और तीन का क्यूब सत्ताईस, तो यहाँ पर ये कितना आ जाएगा तीन। और ये आपको पता होना चाहिए कि ये किसका बारह का क्यूब होता है सत्रह सौ अट्ठाईस। देखिए बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस और उसको जब एक बार आप और बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कितना आता है सत्रह सौ अट्ठाईस। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन बटे बारह, ठीक है। तो इसको तीन बटे बारह आ गई, तो इसको कट कर लीजिए तो ये कितना आ जाएगा एक बटे चार, ठीक है। तो आपकी वैल्यू किसकी आ गई one minus three upon C की वैल्यू कितनी आ गई वन अपॉन फोर, ठीक है। तो आप इसको इस साइड ले आइए और इस नंबर को इस साइड ले आइए, तो ये कितना आ जाएगा three upon C is equal to three upon C is equal to one minus one by four यानी कि थ्री बाई फोर। तो थ्री से थ्री देखिए कट गया, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी फोर लीटर्स, ठीक है। तो इनिशियली कितना आपका अमाउंट था, इनिशियली आपका जो अमाउंट था वो टोटल पानी चार लीटर था, जिसमें कि तीन लीटर बार बार हटा करके बार बार उसमें दूध मिलाया गया, जिस वजह से दूध कितना बढ़ गया। देखिए इससे प्रूव भी होता है कि जब एक ही बार में बहुत थोड़ा सा बचा होगा और इसी प्रोसेस को जब तीन बार किया होगा तो पूरा उसमें जो है वो सिर्फ दूध ही आ गया होगा, पानी उसमें ना के बराबर रह गया। लेकिन इनिशियली टोटल कितना अमाउंट था पानी का, चार लीटर था, ठीक है गाइज। तो इस तरह से हम लोगों ने कुछ इस पे Alligation पे ऑलमोस्ट सभी कॉन्सेप्ट समझ लिए हैं। अब इसके बाद इसमें अभी मैं लेक्चर्स नहीं बनाऊंगा, Alligation के कॉन्सेप्ट्स इससे ज़्यादा आपको जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ भी नीड होगी तो वो मैं आपको टीयर सेकंड में इसके बाद इस पे जो भी रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स होंगे उनको मैं समझाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ और कॉन्सेप्ट्स के साथ। Thank you for watching.